DRDO का नाम आप सब लोगों ने सुन रखा है। DRDO अब अपनी तरह का एक पहला इनिशिएटिव ला रहा है। इससे पहले ऐसा नहीं था कि वो Deep tech research को फंड करने जा रहा है। क्या है ये deep tech और कैसे ये हमारी मिलिट्री को बहुत ही ज़्यादा मॉडर्नाइज बनाएगा, बहुत ही ज़्यादा हाईटेक बनाएगा, फ्यूचर रेडी बनाएगा, तो ये सब कुछ हम इस वीडियो में कवर करेंगे। ध्यान से आप देखेंगे पूरा वीडियो, सब कुछ बहुत अच्छे से समझ में आएगा। बाकी अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करें, इस तरह की वीडियो मिस ना हो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो अभी ये न्यूज आई है कि DRDO, जिसका फुल फॉर्म है defence research and development organisation, इसने एक ग्राउंड ब्रेकिंग इनिशिएटिव की शुरुआत करी है, जिसमें ये पांच high value deep tech research project को क्या करने वाले हैं, फंड करने वाले हैं, मतलब फंडिंग देंगे। और इसका जो एम है वो क्या है कि इंडिया की जो डिफेंस कैपेबिलिटीज़ हैं उनको बढ़ाना, फ्यूचर रेडी करना, और आने वाला जो समय जिस तरीके से अब जो वॉरफेयर है वो बदल रही है। अब ऐसा नहीं कि सामने पहले लड़ाई होती थी तलवारों से, है ना, उसके बाद फिर बंदूक आई, फिर तोप गोले आए, उसके बाद मिसाइलें आई। तो आने वाले समय में जो वॉर है वो बहुत ही ज़्यादा फ्यूचर रेडी है। एआई का ज़माना आ चुका है, रोबोटिक्स का ज़माना आ चुका है, साइबर वॉरफेयर का ज़माना आ चुका है। तो उसके लिए हमारी जो सेनाएं हैं उनको रेडी कर रहना होगा, तो उसमें ये बहुत हेल्प करने वाला है। अभी इस बार के जो बजट है उसमें एक टीडीएफ को अनाउंस किया गया था, टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट फंड, एक लाख करोड़ का कॉर्पस उसमें अनाउंस हुआ था। तो उसी के तहत लिखा हुआ है कि पांच जो प्रोजेक्ट हैं उनको पचास करोड़ रुपए हर एक प्रोजेक्ट को यहाँ पे दिए जाएंगे। कौन से प्रोजेक्ट होंगे, प्रपोज्ड हैं अभी पांच प्रोजेक्ट, वो अभी बाद में निकल के आएगा। और इसमें जो फाइव रिसर्च एरियाज इंक्लूडेड हैं, एक तो है artificial intelligence and machine learning, फिर है quantum technology, advance material, hypersonic and space technology. तो ये जो एरियाज हैं इनमें फंडिंग दी जाए। एआई और एमएल का मतलब तो आप जानते ही हैं किस तरीके से जो एआई है वो हर एक सिनेरियोज को बदल रहा है। अगर एआई में इन्वेस्ट करेंगे तो जो इनक्रिप्शन वगैरह चीज़ें हैं, या फिर इनक्रिप्शन को भी ना भी अगर हम समझें, हम जो बहुत लार्ज नंबर में डेटा आता है मशीन लर्निंग के थ्रू से बहुत अच्छे से प्रोसेस कर पाएंगे, और जो हमारे डिफेंस के अलग-अलग जो सिनेरियोज हैं उनको डेवलप कर पाएंगे, सिमुलेशंस डेवलप कर पाएंगे एआई की मदद से। और साथ ही साथ जो अलग-अलग जगह पे निगरानी रखनी है, हम कुछ ऐसे सिस्टम्स बना पाएंगे एआई की मदद से जहाँ पे मैनुअल निगरानी रखने की ज़रूरत ना पड़े। क्वांटम टेक्नोलॉजी का प्रयोग हम इंक्रिप्शन वगैरह में कर सकते हैं, इंक्रिप्शन डिक्रिप्शन में कर सकते हैं। अपनी जो कम्युनिकेशन है मिलिट्री की उसको सिक्योर बना सकते हैं ताकि कोई उसे डिटेक्ट ना कर सके, बीच में उसमें सेंधमारी ना हो सके। एडवांस मटेरियल का प्रयोग होगा कि जो इक्विपमेंट्स या गियर्स बनते हैं हमारे सैनिकों के लिए, उनको बहुत अच्छे तरीके के मटेरियल्स बनाए जाए, हल्के भी हों, ज़्यादा इफेक्टिव भी हों, और एडवांस टेक्नोलॉजी या एडवांस गियर उन्हें प्रोवाइड करे जाएं ताकि वो हर एक तरह के सिनेरियो में बहुत अच्छे से उसका सामना कर सकें और जो थ्रेट्स हैं उनको एलिमिनेट कर सकें। और स्पेस टेक्नोलॉजी आपको पता ही है कि ये भी कहा जा रहा है कि आने वाले समय में, अभी तक तो ग्राउंड पे वार हो रहा है, आने वाले समय में स्पेस वॉर्स की भी संभावना है। हर एक देश, जैसे यूएसए की बात करें या चाइना की बात करें, इन्होंने अपनी स्पेस फोर्स लॉन्च करने की तैयारी कर ली है। तो इस तरीके से अगर इंडिया भी रेडी है स्पेस टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में और हाइपरसोनिक्स के क्षेत्र में, हाइपरसोनिक जो मिसाइल वगैरह हैं बनाई जाएं ताकि जो अलग-अलग एयर डिफेंस सिस्टम्स हैं वो भी इसे रोक ना सकें, तो उस पर इंडिया को अगर मजबूती मिले तो भारत एक बहुत ताकतवर देश बन के निकलेगा और अभी भी है और भी ताकतवर हो जाएगा। कुल मिला के मतलब ये है कि समय के साथ भारत की जो ताकत है वो बढ़े ही, कम ना हो। अगर हम यहाँ पे बात करें deep tech का यहाँ पे मतलब क्या है, एक तो मैंने आपको बता दिया deep tech में जो पांच प्रोजेक्ट हैं वो हैं ही। Deep tech का मतलब यही होता है कि जो एडवांस टेक्नोलॉजिकल इनो, इनोवेशंस हैं, जो इंजीनियरिंग सॉल्यूशंस हैं, जो नए नए साइंटिफिक ब्रेक थ्रू प्रोवाइड कर रहे हैं, उनको इंक्लूड किया जाए, उस पर रिसर्च करी जाए और उसको फंडिंग करी जाए। हम ऐसा ना हो कि सारी दुनिया, अब जैसे अगर आप चाइना की ही बात करें, हम अभी हमारे पास जो 4.5 जनरेशन का तेजस है हमारे देश का डेवलप किया हुआ, चाइना जो है सिक्स्थ जनरेशन के फाइटर पे काम कर रहा है, शायद बना भी चुका है वो सिक्स जनरेशन का फाइटर ऐसा कहा जा रहा है। तो अभी अब देखेंगे तो चाइना हमारा एकदम पड़ोसी देश है, इतना ज़्यादा अगर वो ताकतवर होगा तो अपने लिए ही उतना खतरा है, तो हमको इसमें और तेज़ी से आगे बढ़ना होगा। तो इस तरीके से एक एग्जाम्पल के थ्रू बता रहा हूँ कि हमें टेक्नोलॉजिकली बहुत एडवांस होना होगा इस क्षेत्र में भी। और यहाँ पे जो deep tech होते हैं Military Use की अगर हम बात कर रहे हैं तो इसमें बहुत सारे एरियाज हैं, जैसे ऑटोनॉमस सिस्टम हम डेवलप कर सकते हैं। जैसे मैंने कहा एआई की मदद से हम ऐसे ऑटोनॉमस सिस्टम्स डेवलप कर सकते हैं कि हमें पेट्रोलिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ रही है, कुछ भी ऐसा उल्टा सीधा होता हुआ दिखाई दे रहा है, चाहे वो ड्रोन्स वगैरह के लिए हो, उसको डिटेक्ट करके उसे एलिमिनेट किया जा सके। साइबर सिक्योरिटी है, स्पेस टेक्नोलॉजी है या नेक्स्ट जनरेशन वेपनरी है, उस पर काम किया जा सके। बहुत सारे देश अमेरिका को लेकर के ऐसे हैं जो कि अब जो रोबोट सोल्जर्स हैं उस पर काम कर रहे हैं, मतलब वहाँ पे वो ह्यूमन सोल्जर्स को भेज ही नहीं रहे। अभी तक तो ड्रोन ही थे, अब रोबोटिक सोल्जर्स भी आएंगे, मतलब आप उन्हें गोली मारेंगे असर भी उनको उतना नहीं करेगी। दूसरी बात कि अगर वो असर करेगी भी तो फिर से तैयार हो जाएगी, जो ह्यूमन लॉस है वो होगा ही नहीं। तो इस तरीके की जो नेक्स्ट जनरेशन वेपनरी उस पर काम कर रहे हैं, हमें भी करना होगा अगर हमें भविष्य में भी पावरफुल बने रहना है तो। अगर प्राइमरी ऑब्जेक्टिव की बात करें, ये जो पांच प्रोजेक्ट हैं जिनको फंड किया जा रहा है, पहला तो इसका यही है कि इसका स्वदेशीकरण जो हो, मतलब कि ऐसा नहीं है कि हाँ ठीक है हमारे पास पैसा है हम खरीद लेंगे, अब हमें रफाल लेना है तो हम फ्रांस से खरीद रहे हैं, तो हम अगर किसी भी देश से जो एडवांस वेपनरी खरीद रहे हैं, चाहे वो जेट्स खरीद रहे हैं, फाइटर प्लेन्स खरीद रहे हैं, कुछ भी नई टेक्नोलॉजी खरीद रहे हैं, तो उसमें पैसा ज़्यादा ही हमें खर्च करना पड़ेगा। लेकिन अगर हम अपने यहाँ पे स्वदेश में ही वो टेक्नोलॉजी डेवलप कर लेते हैं, इंडिजीनियस सिस्टम्स डेवलप कर लेते हैं, तो एक तो उसमें सिक्योरिटी लैप्स नहीं होगा, दूसरी बात कि वो हमको कम खर्चीला भी पड़ेगा और हमारी जो साइंटिफिक जो डेवलपमेंट है वो भी बढ़ेगी। फिर है जो फ्यूचरिस्टिक और जो डिसरप्टिव टेक्नोलॉजीज़ हैं, फ्यूचरिस्टिक और डिसरप्टिव टेक्नोलॉजीज़ हैं, इनके लिए भी कि जो हमारे यहाँ पे इस तरह की अलग अलग डिफेंस कैपेबिलिटीज़ हैं या जो हमारी अलग अलग ज़रूरतें हैं उनको लेकर के हम कुछ ऐसा इकोसिस्टम डेवलप कर सकें कि ऐसे स्टार्टअप्स आ सकें जो इसी फील्ड में, जैसे अमेरिका में आप देखेंगे ना तो डिफेंस के क्षेत्र में जो बहुत बड़ी बड़ी कंपनियाँ अमेरिका में ही हैं, तो वो इसी के फील्ड में काम करेंगे। अपने यहाँ भी ऐसी कंपनियाँ बन जाएं जो इंडिया को सॉल्यूशंस प्रोवाइड कर रही हैं, इंडिया के लिए करेंगी, साथ ही साथ हम भी लोगों को वहाँ पे एक्सपोर्ट करें उस तरह की टेक्नोलॉजी, उस तरह के इक्विपमेंट्स या फिर जो भी बना रहे हैं स्टार्टअप्स। तो ये अगर आएगा तो क्वांटम कंप्यूटिंग वगैरह जैसी चीज़ें जो कि बहुत फ्यूचरिस्टिक हैं, उससे हमें ही लाभ होने वाला है और जो सिक्योरिटी है वो और इम्प्रूव होगी। अगर हम बात कर रहे हैं इस इनिशिएटिव की, तो ये जो इनिशिएटिव है deep tech का, वो कुछ उसी तरीके से है जैसे यूएसए का एक प्रोग्राम है जिसको कहा जाता है defence advance research project agency, short में इसे डार्पा कहते हैं। और यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो हमारी इस तरह की जो deep tech में इन या जो इनोवेशंस होंगी जिसे हम फॉस्टर करना चाह रहे हैं, तो इससे जो नेशनल सिक्योरिटी है वो बढ़ेगी और टेक्नोलॉजिकल एज हमें मिलेगा। मतलब सिंपल सा है, ज़माना बदल रहा है। अब जैसे एआई का ज़माना है, या फिर मैं आपको थोड़ा और 20-30 साल पीछे ले चलता हूँ, 40 साल, जब नया नया कंप्यूटर आया था तो बहुत सारे ऐसे लोग थे जिन्होंने उसको अडॉप्ट नहीं किया। उन्होंने कहा हम हाथ से ही काम करेंगे। तो ऐसे में क्या हुआ कि समय के साथ कंप्यूटर मजबूत ही होता गया, फील्ड बढ़ता ही गया। तो ऐसे में ऐसे लोग बाहर ही हो गए ना मेन स्ट्रीम से, जिन्हें कंप्यूटर आता ही नहीं, बाद में सीखना पड़ेगा। तो ऐसे ही अगर आप समय के साथ बदलेंगे नहीं, टेक्नोलॉजिकल एज नहीं रखेंगे अपने साथ, तो आप भी ऐसे पीछे चले जाएंगे। जो एआई पे महारत हासिल करेगा, जिसके पास एआई की हेल्प होगी या एआई में जिसके पास एडवांसमेंट होगी, आने वाले समय में वो कंट्री और ऊपर जाने वाली है। ये मैंने आपको बता ही दिया टीडीएफ के बारे में, टेक्नोलॉजी की टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट फंड जो है जिसको अनाउंस किया गया था। तो इसमें यही है कि इस फंड की हेल्प से या इस फंड से जो एमएसएमई जो स्टार्टअप्स हैं डिफेंस के क्षेत्र में या फिर इस तरह के जो इक्विपमेंट्स हैं उनको डेवलप करने के क्षेत्र में उनको फंड किया जाएगा। और इसमें जो पांच प्रपोज्ड प्रोजेक्ट हैं उनको सेलेक्ट किया गया है और इसमें जो फंडिंग होगी पांच ट्रेंचेस में होगी, मतलब इसमें 90 परसेंट फंडिंग होगी। कोई प्रोजेक्ट सेलेक्ट किया जाएगा, 90 परसेंट पैसा DRDO देगा उसे, पांच ट्रेंचेस में ऐसे दिया जाएगा और ये 20-20 परसेंट के ऐसे ट्रेंच यहाँ पे दिए जाएंगे। मतलब प्रोजेक्ट आपने सबमिट किया, अप्रूव हुआ तो पहला 20 परसेंट दे दिया जाएगा। फिर ये देखा जाएगा कि आपको जो पैसा मिला उसका आपने उपयोग कैसे किया और उसमें एडवांसमेंट क्या है, फिर आगे वो पैसा फिर रिलीज किया जाएगा। इस तरीके से ये पैसा मिलेगा किसी भी जिसको सेलेक्ट किया जाएगा प्रोजेक्ट को। तो इस तरीके से पैसा दे, ऐसा नहीं कि एक को सेलेक्ट कर ले उसको तुरंत ही सारा पैसा दे दिया, फिर उसने कुछ किया भी नहीं, फिर आगे चल करके आप क्या ही करेंगे, है ना। तो इसलिए ऐसा रखा गया है यहाँ पे सिनेरियो।
इसका एक्सपेक्टेड आउटकम क्या है? ये जो अभी फंडिंग हो रही है deep tech के लिए, नेशनल सिक्योरिटी को बूस्ट करना, इनोवेशन को प्रमोट करना, ताकि जो हमारे इंडिया में स्टार्टअप्स हैं वो आ सकें इस फील्ड में ज़्यादा। जिस फील्ड में पैसा होगा उस फील्ड में विकास होना तय है। अब यहाँ पे उस, उस हिसाब से पैसा ही नहीं है तो लोग सोचते हैं कि चलो कोई बात नहीं, हम एक ई कॉमर्स कंपनी खड़ी करते हैं, उसमें ज़्यादा पैसा लग रहा है, उसमें ज़्यादा पैसा मिल रहा है। लेकिन अब धीरे धीरे लोगों को समझ में आ रहा है कि डिफेंस में भी बहुत पैसा है, इंडिया में अब आ रहा है धीरे धीरे और स्पेस में भी आ रहा है। तो आप ये भी देख रहे हैं कि धीरे धीरे प्राइवेट कंपनीज बहुत सारी आ रही हैं डिफेंस और स्पेस के क्षेत्र में। और इम्पोर्ट को रिड्यूस कर देना, मतलब जो अभी हम छोटी छोटी चीज़ें भी इम्पोर्ट कर रहे हैं वो एकदम रिड्यूस हो जाएंगी। तो बहुत सारी चीज़ों को लेकर के हम सेल्फ रिलायंस हो जाएंगे, अचीव कर लेंगे सेल्फ, सेल्फ रिलायंस, ताकि हमें किसी के ऊपर निर्भर ना रहना। तो ये इम्पोर्ट को रिड्यूस करना भी एक बहुत बड़ा एम है इस तरह के इनिशिएटिव का। I hope आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अगर ये सारी इंफॉर्मेशन आपको समझ में आ गई, अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। इस तरह की और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में, सभी लोगों को बाय।